मध्यप्रदेश के सिहोर में स्रिष्टी को बचाने के लिए ओपरेशन जिंदगी पिछले 36 घंटे से जारी है। मध्यप्रदेश सरकार ने रिसक्यों ओपरेशन के लिए अब आमी को भी जोईन करा दिया है ताकि धाई साल के स्रिष्टी को बचाया जा सके। स्रिष्टी कल खेलते वक्त 300 फीट गहरे बोलवेड में जागी थी। कहा ये जा रहा है कि स्रिष्टी अब 100 फीट की गहराई पर जा पहुची है पहले वो 30 फीट की गहराई में थी। चुकी रेस्क्यू में बड़ी चटाने होने की वज़े से काफी दिखते आ रही है और जैसे जैसे चटान तोड़ी जा रही है वैसे वैसे श्रिष्टी नीचे खिसकती जा रही है। ये पूरा रेस्क्यू आपरेशन चलाया जा रहा है दस जैसी भी मशीने लगाई गई हैं उसी के बगल में जो बोर्वेल है उसके ठीक बगल में पहले ली गड़ा खोदा जा रहा है और बताया ये जा रहा है कि जैसे जैसे ये गड़ा नीचे खोदा जा रहा है ठीक वैस साल की बच्ची अचानक खेलते खेलते बोर्वेल में जाकर गिरी थी और इस पूरे मामले को अब आर्मी ने भी इस पूरे रेस्क्यू आपरेशन को अब जुट कर लिया है कोशिश यही की जा रही है कि किसी भी तरह से श्रिष्टी सही सलामत बाहर आ जाए जीजान से रेस् रहे हैं और तमाम जीतोर कोशिश की जा रही है कि श्रिष्टी को बाहर निकाला जा सके श्रिष्टी के माता पिता से भी हमने कल बात की थी श्रिष्टी की माता पिता ने बताया कि वो उनकी इकलौती बच्ची है धाई साल की है खेलते खेलते अचानक वो जाकर बोर्वेल में गिर गई पहले वो 30 फिट की गहराई में फसी हुई थी लेकिन अब जानकारी आ रही है कि करीब 100 फिट की गहराई में श्रिष्टी जाकर पहुच गई है और हमारे सेयोगी अनुराग अनुराग अमिताब आप तक मेरी आवाज आप आ रही है चलिए हम फिर से बातशीत करने की कोशिश करेंगे ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से श्रिष्टी को बचाने की कोशिशे लगातार जारी हमारे सेयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं अन कि तकरीबन जो 26 घंटों की जो मेहनत थी जो कल से लगातार दो पहर दो बज़े से जद्दो जह चली आ रही थी मासूम शष्टी को बचाने की वो काम्याब होते दिखाई दे रही है तस्वीरे अगर आप देखेंगे तो इस वक्त ये एम्बुलेंस खड़ी गए है और इ असल आर्मी को जब लगातार 24 घंटे का वक्त हो गया उसके बाद आर्मी को यहाँ पर बुलाया गया और आर्मी के आते ही साथ जो पुराने जो पुराना जो तरीका था उसी के सहारे ये जो शष्टी है वो निकलने वाली अगर आप दूर देखेंगे वो बोरवेल की उप का हिस्सा एक लंबा सरिया सा आपको दिखाई दे रहा है दरसल ये वो कन्वेंशनल मैथट थी जिसके सारे ये जो हुक है इस हुक को नीचे भेजा गया जो बताया जा रहा था तकरीबन सौ फीट ऊपर जो जो सौ फीट नीचे शष्टी जो गिरी हुई थी उस सौ फीट इसे सक्सेस नहीं मिली क्योंकि जो हार्ड स्टेटा था जो कथोर पत्थर था उसके चलते खुदा ही नहीं हो पा रही थी बच्ची कंपन के कारण 40 से लेकर सौ फीट तक नीचे पहुच गई थी जिसके बाद ये कोशिश की गई और कोशिश करने के बाद कन्वेंशनल तर इसको निकाला जाए क्योंकि लंबा वक्त हो गया था 26 घंटे हो गए थे मासूम जो श्रिष्टी है तीन साल की वह बिना खाना पीना खाय हुए अपने माता पिता के प्रेम किस बिना वह लगातार इस जो बोर्वैल है उसमें थी ऐसे में बड़ा लंबा समय गुजर चुक रहा था हार्ड स्टेटा कठोर पत्थर आ जाने के चलते खुदाई हो नहीं पारी थी 30 फिट तक ही पहुचा था ये पोकलेन और जेसी भी इसी बीच इनकी कमपन से जो ये कमपन हो रही थी जेसी बी और पोकलेन की उससे बच्ची जो 300 फिट का जो बोर्वैल था उसके 30 इसमें फिट पर फसी हुई थी वो सरक्कर पहले 40 फीट पर आती है 40 फीट पर आने के बाद वो बच्ची 100 फीट तक नीचे आ जाती है जैसे ही एक अबर बद्रप्रदेश के मुक्पति शिवराद सिंग चौहन को मिलती है वो तुरेत निर्णाय लेते हुए आर्मी को बु अगर जो सूत्र हमारे बता रहे हैं आखरी चरण में बच्ची को निकाले जाने की प्रक्रिया चल रही है आप देखेंगे धीरे धीरे बच्ची को सौ फिट नीचे जो बॉर्वेल तकरीमां 300 फीट नीचे था 300 फीट गहरा था उसके सौवे फीट पर तकरीमां वो गया है शिष्टी के माता पिता दादी वो सब यहां पर आ चुके हैं और तस्वीरे उनी पलों की देख रही है जिनका 26 घंटों से पूरा देश इंतजार कर रहा था पल के पावड़े बिचा कर मिशन शिष्टी का कि क्या मिशन शिष्टी में निकालने की जो प्रक्रिया ह वो सुरचित रहती है सटीक रहती है क्या बच्ची अच्छे से निकल पाती है या नहीं यह सवाल अब भी समय के गर्थ में है क्योंकि निकाले जाने की प्रक्रिया तस्वीरों में आप देखेंगे तो आपको दिखाई दे रही है जो आर्मी यह बिल्कुल अनुरांग मित डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर